हेलो दोस्तों, मार्केट में Motisons jewellers के ipo की चर्चा काफ़ी जोरों से हो रही है और दोस्तों इसका रीजन भी है क्योंकि दोस्तों इसका जो ग्रे मार्केट प्रीमियम है वो बहुत ही ज़्यादा हाई है। 190% का ग्रे मार्केट प्रीमियम आज की डेट में है, जो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा है। अगर हम ipo प्राइस से इसको कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों लगभग ये ipo तीन गुना के आसपास की लिस्टिंग गेन आज की कंडीशन में देता हुआ दिख रहा है। तो लिस्टिंग गेन के पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों ipo की डिमांड काफी अच्छी बनी हुई है और सारे इन्वेस्टर्स को दोस्तों ये लग रहा है कि ये ipo हमारे पैसे को तीन गुना करने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों ipo की ग्रे मार्केट में डिमांड जबरदस्त है और इस ipo की चर्चा भी बहुत ही ज्यादा हो रही है। तो इस वीडियो में हम दोस्तों इस ipo के बारे में कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे। वीडियो में अंत तक बने रहिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस ipo के बारे में कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे, इस कंपनी का बिजनेस क्या है, इस कंपनी के फाइनेंशियल्स और वैल्यूएशन किस प्रकार के हैं, ipo की डिटेल और gmp पर भी बात करेंगे। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें। सबसे पहले दोस्तों इस कंपनी के बिजनेस की बात करें तो ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी 1997 में और जैसे कि दोस्तों नाम से ही पता चल रहा है कि ये एक ज्वेलरी कंपनी है जो कि दोस्तों gold, silver, diamond and kundan jewellery product बनाती है। तो बेसिकली दोस्तों कंपनी का जो काम है वो ज्वेलरी बनाने का है और अलग-अलग डिजाइन्स में ये ज्वेलरी बनाती है। काफी सारी डिजाइन्स इस कंपनी के पास अवेलेबल है। कंपनी यहाँ पर क्लेम करती है कि तीन लाख से भी ज्यादा डिजाइन में ये ज्वेलरी बनाती है, जो कि दोस्तों काफी बड़ा नंबर है। कंपनी के फ्लैगशिप स्टोर की बात करें तो ये आपको जयपुर राजस्थान में देखने को मिलेगा, जहां पर दोस्तों आपको वेरियस टाइप की ज्वेलरी देखने को मिल जाएगी अलग-अलग डिजाइन्स में। तो इसका ये फ्लैगशिप स्टोर है जो कि दोस्तों आपको जयपुर राजस्थान में देखने को मिलेगा। इसके बाद दोस्तों ipo की इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो 18 से 20 दिसंबर के बीच ये ipo ओपन रहेगा। इस ipo का अलॉटमेंट होगा 21 दिसंबर को, रिफंड एंड डीमैट में शेयर आएंगे 22 दिसंबर को और इस ipo की लिस्टिंग होगी 26 दिसंबर को। और इस ipo का यूपीआई मैंडेट आप 20 दिसंबर को 5 बजे तक अप्रूव कर सकते हैं। ipo में इंपॉर्टेंट लोट साइज की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों रिटेल के लिए मिनिमम एक लोट है जिसमें आपको 250 शेयर मिलेंगे। तो 250 शेयर का यहाँ पर दोस्तों एक लोट होने वाला है। एस एच एन आई कैटेगरी में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो मिनिमम आपको 15 लोट के लिए अप्लाई करना पड़ेगा और बिग एच एन आई कैटेगरी में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो मिनिमम आपको 73 लोट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। तो अलग-अलग कैटेगरी में अगर आप ipo अप्लाई करना चाहते हैं तो इन लोट साइज को आपको ध्यान में रखना है, इनके हिसाब से दोस्तों आपको ipo में अप्लाई करना है। इसके बाद दोस्तों ipo के प्राइस बैंड की बात करें तो ipo का प्राइस बैंड बावन रुपए से पचपन रुपए पर शेयर है और इस ipo का टोटल इश्यू साइज आपको एक सौ इक्यावन पॉइंट जीरो नौ करोड़ रुपए का देखने को मिलेगा, जो कि दोस्तों आपको पूरा का पूरा प्रेस इश्यू देखने को मिल रहा है, यानी एक सौ इक्यावन पॉइंट जीरो नौ करोड़ रुपए डायरेक्टली कंपनी को मिलेंगे, जो कि दोस्तों कंपनी अपने हिसाब से काम में ले सकती है। अगर कंपनी के फ्यूचर में कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है तो इन पैसों को दोस्तों अपने लिए ये यूज कर सकती है, क्योंकि दोस्तों पूरा का पूरा प्रेस इश्यू है जो कि दोस्तों डायरेक्टली कंपनी को जाएगा। ipo की लिस्टिंग बीएसई और एनएसई पर होगी और इस ipo में रिटेल के लिए 35 परसेंट का कोटा है और एचएनआई के लिए 15 परसेंट का कोटा है। तो यहाँ पर दोस्तों रिटेलर्स के लिए अच्छा मौका इस ipo में बनेगा क्योंकि 35 परसेंट का कोटा देखने को मिल रहा है। अगर आप अलग अलग डीमेट अकाउंट से ipo में अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपके अलॉटमेंट के चांस ज़्यादा होंगे। हालाँकि दोस्तों ipo का जो इशू साइज़ है वो 150 करोड़ रुपए यानी एक सौ इक्यावन पॉइंट ज़ीरो नौ करोड़ रुपए है। तो यहाँ पर दोस्तों उतना बड़े साइज़ का ipo नहीं है, यहाँ पर अलॉटमेंट के चांस काफ़ी टफ होने वाले हैं। फिर भी दोस्तों अगर आप अलग अलग डीमेट अकाउंट से ट्राई करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपके अलॉटमेंट के चांस डेफिनेटली ज़्यादा होंगे। इसके बाद दोस्तों इस कंपनी के फाइनेंशियल्स पर नजर डालें तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 2021 से 23 के कंपैरिजन में कंपनी की जो टोटल एसेट्स है वो लगातार बढ़ रही है। टोटल रेवेन्यू की बात करें तो फाइनेंशियल ईयर 2021 में इस कंपनी का टोटल रेवेन्यू दो सौ तेरह पॉइंट जीरो छह करोड़ रुपए है, जो कि दोस्तों 2023 में बढ़कर तीन सौ छियासठ पॉइंट आठ एक करोड़ रुपए हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें रेवेन्यू में 21 से 23 के कंपैरिजन में अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि 2021 से 23 के बीच में लगातार कंपनी का रेवेन्यू बढ़ रहा है और अगर हम 22 से कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमें 16.64% की ग्रोथ रेवेन्यू में देखने को मिल रही है, जो कि दोस्तों हम अच्छी ग्रोथ कर सकते हैं। नेट प्रॉफिट की बात करें तो फाइनेंशियल ईयर 2021 में इस कंपनी का नेट प्रॉफिट 9.67 करोड़ रुपए था, यानी 9.67 करोड़ रुपए था, जो कि दोस्तों फाइनेंशियल ईयर 2023 में बढ़कर 22.02 करोड़ रुपए हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 21 से 23 के बीच में प्रॉफिट में भी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। और अगर हम 22 से कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि नेट प्रॉफिट में 15.51% की ग्रोथ देखने को मिल रही है, यानी यहाँ पर दोस्तों आधे के आसपास प्रॉफिट बढ़ा है। तो यहाँ पर दोस्तों अच्छी ग्रोथ हमें प्रॉफिट में भी देखने को मिल रही है। अगर किसी कंपनी के प्रॉफिट में 50% की ग्रोथ होती है तो वो अच्छी ग्रोथ मानी जाती है। इसको दोस्तों हम बहुत ही अच्छी ग्रोथ कह सकते हैं। इस कंपनी के नेटवर्थ की बात करें तो इस कंपनी का नेटवर्थ एक सौ सैंतीस पॉइंट चार जीरो करोड़ रुपए है और इस कंपनी पर टोटल डेट फाइनेंशियल ईयर 2023 में एक सौ चौसठ पॉइंट पाँच चार करोड़ रुपए है, जो कि दोस्तों डेट टू इक्विटी रेशियो में देखें तो 3.32 के आसपास है, जो कि दोस्तों काफी ज्यादा है। अगर किसी कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो एक से ज्यादा होता है तो वो दोस्तों कहीं ना कहीं ज्यादा है और कंपनी के लिए डेट बहुत ही बड़ा इश्यू होने वाला है। तो फ्यूचर में भी दोस्तों इस कंपनी पर डेट बड़ा इश्यू होने वाला है। प्रॉफिट की कंपैरिजन में भी देखेंगे तो यहाँ पर दोस्तों डेट बहुत ही ज्यादा दिख रहा है। हालाँकि दोस्तों कंपनी की प्रॉफिट में ग्रोथ भी काफी अच्छी है, लेकिन डेट यहाँ पर कहीं ना कहीं ज्यादा है, तो कंपनी को यहाँ पर डेट को सेटल डाउन करना पड़ेगा, वरना दोस्तों डेट कंपनी के लिए बहुत ही बड़ा इश्यू बन जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों फाइनेंशियल्स को हम गौर से देखेंगे तो डेट के अलावा यहाँ पर सारे फाइनेंशियल फिगर काफी अच्छे दिख रहे हैं, कंपनी की ग्रोथ भी काफी अच्छी है, कंपनी का जो प्रॉफिट है वो भी काफी अच्छा दिख रहा है और उसमें जो ग्रोथ आई है पिछले दो सालों में वो भी दोस्तों काफी अच्छी है और कंपनी का रेवेन्यू भी दोस्तों लगातार बढ़ रहा है। तो ओवरऑल दोस्तों डेट को छोड़ दिया जाए तो यहाँ पर कंपनी की फाइनेंशियल कंडीशन काफी अच्छी दिख रही है, जो कि दोस्तों इन्वेस्टर्स के मन में काफी बड़ा इंपैक्ट करने वाली है। इसके बाद दोस्तों इस कंपनी के वैल्यूएशन पर नजर डालें तो यहाँ पर दोस्तों इस कंपनी का पी रेशियो यानी प्राइस टू अर्निंग रेशियो 17.59 है, यानी साढ़े सत्रह के आसपास का पी है और इस कंपनी का आर ओ ई 17.56% है, आर ओ सी यहाँ पर 13% के आसपास है और इस कंपनी का रिटर्न ऑन नेटवर्थ 16% के आसपास है और इस कंपनी का ई पी एस 3.42 है, जो कि दोस्तों काफी कम है। ओवरऑल दोस्तों यहाँ पर हम बात करें तो कंपनी की ग्रोथ काफी अच्छी है। यहाँ पर कंपनी का आर ओ ई, आर ओ सी और रिटर्न ऑन नेटवर्थ की वैल्यू 15% से ऊपर है और अगर किसी कंपनी की ये तीनों फाइनेंशियल रेशियो 15% से ऊपर होते हैं तो उसको दोस्तों हम बहुत ही अच्छा मानते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों ओवरऑल कंपनी की ग्रोथ काफी अच्छी है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर ईपीएस थोड़ा सा कम लग रहा है। तो ओवरऑल दोस्तों कंपनी की ग्रोथ काफी अच्छी दिख रही है, लेकिन इसको अगर हम पीयर से कंपेयर करेंगे तो ये हमें दोस्तों एग्जैक्ट पिक्चर क्लियर हो पाएगी कि कंपनी जिस प्राइस पॉइंट पर ये आईपीओ लेकर आ रही है वो सही प्राइस पॉइंट है या नहीं। तो इसको अगर हम पीयर से कंपेयर करें तो गोल्डियन इंटरनेशनल लिमिटेड है जो कि दोस्तों 27 की पी पर लिस्ट है, डीपी आभूषण लिमिटेड है जो कि दोस्तों यहाँ पर 29 की पी पर लिस्ट है, रिनेसेंस ग्लोबल लिमिटेड है जो कि दोस्तों 48 के पी पर लिस्ट है। तो यहाँ पर दोस्तों पीयर से अगर हम कंपेयर करें तो यहाँ पर दोस्तों कंपनी एवरेज वैल्यूएशन पर आईपीओ लेकर आ रही है, ना तो ज्यादा सस्ता है ना ही ज्यादा महंगा है, एकदम सही प्राइस पर ये आईपीओ लग रहा है, एकदम रीजनेबल प्राइस पर ये आईपीओ लग रहा है। इसीलिए दोस्तों इस आईपीओ की डिमांड ग्रे मार्केट में काफी बनी हुई है और यहाँ पर दोस्तों मार्केट में भी इस आईपीओ का काफी ज्यादा शोर मचा हुआ है, क्योंकि दोस्तों आईपीओ का जो प्राइस बैंड है वो काफी सोच समझकर अनाउंस किया गया है और पीयर्स के कंपैरिजन में भी दोस्तों आईपीओ कहीं ना कहीं रीजनेबल लग रहा है, क्योंकि जिस प्रकार का इसका वैल्यूएशन है, जिस प्रकार की इसकी ग्रोथ है, इसके हिसाब से भी दोस्तों देखें तो यहाँ पर कंपनी कहीं ना कहीं थोड़ी सी लीड में दिख रही है। तो ओवरऑल दोस्तों कंपनी का वैल्यूएशन भी काफी अच्छा है, यहाँ पर कंपनी ने काफी सोच समझकर अपना प्राइस बैंड अनाउंस किया है। इसके बाद दोस्तों आईपीओ लाने के ऑब्जेक्ट्स की बात करें तो कंपनी ने यहाँ पर दो ऑब्जेक्ट्स बताए हैं। इसमें दोस्तों पहला है कि कंपनी की जो भी बोरिंग्स है उनको रीपे किया जाएगा, जो कि दोस्तों मेरे हिसाब से बिल्कुल भी सही बात नहीं है। कंपनी आईपीओ के थ्रू फंड रेज करके अगर अपने डेट का पेमेंट करती है तो वो बिल्कुल भी सही नहीं है। कंपनी को अपने प्रॉफिट के पैसे से अपने डेट को रीपे करना चाहिए। और दूसरा यहाँ पर दोस्तों है जनरल कॉर्पोरेट पर्पजेज। अब हम दोस्तों अंत में इस आईपीओ का ग्रे मार्केट प्रीमियम भी देख लेते हैं कि इस आईपीओ की ग्रे मार्केट में डिमांड कैसी है और इस आईपीओ में हम कितना लिस्टिंग गेन एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि दोस्तों मैंने वीडियो की शुरुआत में ही आपको बोला है कि इस आईपीओ की ग्रे मार्केट में डिमांड काफी अच्छी है, काफी शानदार डिमांड इस आईपीओ की चल रही है। फिलहाल दोस्तों इस आईपीओ का ग्रे मार्केट प्रीमियम एक सौ छह रुपए के आसपास चल रहा है, जो कि दोस्तों रफली हम कैलकुलेट करें तो 190% निकल कर आ रहा है। तो यानी दोस्तों आईपीओ की जो प्राइस है उससे ये तीन गुना के आसपास पर लिस्ट होता हुआ दिख रहा है। ग्रे मार्केट के हिसाब से बात करें तो यहाँ पर दोस्तों परसेंट का लिस्टिंग गेन आज की कंडीशन में दिख रहा है। और अगर इसको हम सेवेंटी परसेंट भी सच मान ले तो भी दोस्तों यहाँ पर आपका पैसा डबल होने वाला है। तो लिस्टिंग गेन के हिसाब से दोस्तों आईपीओ काफी अच्छा जाने वाला है। भारी डिमांड इस आईपीओ की ग्रे मार्केट में बनी हुई है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपको इस आईपीओ में अलॉटमेंट मिल जाता है तो लिस्टिंग गेन पर बहुत ही अच्छा पैसा बनेगा। यहाँ पर दोस्तों अगर सेवेंटी परसेंट भी अगर लिस्टिंग गेन मिलता है तो भी दोस्तों बहुत ही अच्छा पैसा इस आईपीओ में बनेगा। लेकिन दोस्तों पिछले कुछ आईपीओ को अगर हम देखेंगे तो ग्रे मार्केट में जितना ग्रे मार्केट प्रीमियम था उससे ज्यादा पर आईपीओ ने लिस्टिंग दी है। तो यहाँ पर दोस्तों आईपीओ की डिमांड ग्रे मार्केट में काफी शानदार है। अगर अलॉटमेंट मिलता है तो बहुत ही शानदार पैसा इस आईपीओ में बनेगा। हालांकि दोस्तों ये ग्रे मार्केट प्रीमियम है, हंड्रेड परसेंट इस पर हम रिलाई नहीं करेंगे, हमें कंपनी को पूरी तरह से देखना है, उसको एनालाइज करना है और उसके बाद ही दोस्तों आईपीओ में अप्लाई करने का डिसीजन लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों आईपीओ से रिलेटेड ये इंपॉर्टेंट डिटेल्स थी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें ताकि फ्यूचर में इस प्रकार का कोई भी वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, कीप लर्निंग।